तेलुगु सुपरस्टार Allu Arjun ने हाल ही में अपनी पहली pan India release film Pushpa से खूब हंगामा मचाया। उनकी ये फिल्म साउथ से लेकर नॉर्थ तक खूब चर्चा में रही। साल 2021 के अंत में सिनेमाघर पहुंची Allu Arjun स्टारर फिल्म पुष्पा ने बॉक्स ऑफिस पर बम्पर कमाई की और ये film north Indian box office से भी 100 करोड़ रुपए की कमाई ले उड़ी। अब बाहुबली निर्देशक S S Rajamouli, superstar Ram Charan और junior NTR starrer film triple R लेकर सिनेमाघर पहुंचे हैं, जो दर्शकों को काफी भा भी रही है। फिल्म ने पहले ही दिन साउथ से लेकर नॉर्थ तक हर ओर जबरदस्त कमाई की। खास बात यह है कि इस फिल्म को देखने के बाद खुद Allu Arjun भी निर्देशक एस एस राजामौली के मुरीद हो उठे हैं। Ram Charan और junior NTR starrer film triple R को देखने के बाद Allu Arjun ने फिल्म की तारीफ में दो ट्वीट किए हैं। उन्होंने ट्वीट में इस फिल्म की तारीफ कर लिखा, ट्रिपल आर की टीम को हार्दिक शुभकामनाएं, क्या शानदार फिल्म है। हमारे सम्मानित निर्देशक एस एस राजामौली को उनकी दूरदृष्टि को मेरा सलाम। अपने भाई और मेगास्टार Ram Charan तेजा की शानदार एक्टिंग और उनके करियर की सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए मुझे गर्व है। मेरा प्यार और सम्मान मेरे बाबा पावर हाउस के लिए। दूसरे ट्वीट में Allu Arjun ने Jn NTR, आलिया भट्ट और अजय देवगन समेत फिल्म के तकनीकी प्रभारियों को भी अपनी ओर से शुभकामनाएं दी हैं। कई और लोग इस फिल्म की तारीफ करते भी नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में अब साउथ सुपरस्टार Mahesh Babu भी फिल्म की तारीफ करने वालों की सूची में शामिल हो गए हैं। अभिनेता ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Twitter के जरिए फिल्म की तारीफों के पुल बांध दिए हैं। एक के बाद एक ट्वीट करते हुए अभिनेता ने इस फिल्म की जमकर प्रशंसा की। अपने ट्वीट में Mahesh Babu ने लिखा, पूरी टीम को ट्रिपल आर जैसी फिल्म बनाने के लिए सलाम, बहुत गर्व है, मुबारक हो। अभिनेता ने अपने दूसरे ट्वीट में लिखा, Jn NTR और Ram Charan अपने स्टारडम से ऊपर उठ चुके हैं। फिल्म में उनका प्रदर्शन इस दुनिया से परे है। नाटू नाटू गाने में ऐसा लग रहा है जैसे गुरुत्वाकर्षण है ही नहीं। अभिनेता Mahesh Babu की तारीफों का सिलसिला यहीं खत्म नहीं हुआ। फिल्म और उसकी स्टारकास्ट की जमकर प्रशंसा करने के बाद अभिनेता ने फिल्म के डायरेक्टर एस एस राजामौली की भी जमकर तारीफ की। उन्होंने तीसरा ट्वीट करते हुए लिखा, एक तरफ फिल्में होती हैं और दूसरी तरफ एस एस राजामौली की फिल्में होती हैं। ट्रिपल आर अद्भुत है, स्तर, भव्य दृश्य, संगीत और भावनाएं सब कल्पना से परे हैं, कमाल का है और जबरदस्त है। वहीं फिल्म की बात करें तो यह फिल्म देशभक्ति पर आधारित है। फिल्म में अल्लूरी सीताराम राजू और कोमाराम भीम की कहानी दिखाई गई है, जिन्होंने ब्रिटिश हुकूमत और हैदराबाद के निजाम के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। फिल्म में साउथ अभिनेता Ram Charan और Jn NTR के अलावा बॉलीवुड अभिनेत्री आलिया भट्ट और बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन भी नजर आए हैं। जिन्हें जानकारी नहीं है उन्हें बता दें, सुपरस्टार Allu Arjun और Ram Charan ममेरे भाई हैं। साथ ही दोनों साउथ फिल्मों के बड़े सितारे हैं, जो अपनी दमदार एक्टिंग स्किल्स की वजह से लंबे वक्त से साउथ Indian Cinema की दुनिया में छाए हुए हैं। Film star Ram Charan superstar Chiranjeevi के बेटे हैं, जबकि चिरंजीवी Allu Arjun के मामा हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।